ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आप सभी का आपके चैनल में आपका बहुत स्वागत है और आपका बहुत धन्यवाद। ईश्वर आपको हमेशा खुश रखे। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जब भी जीवन में सुख आता है, अच्छे दिन आते हैं, जिसे हम कहते हैं आम भाषा में सुख आती है, समृद्धि आती है, तो वो कौन-कौन से संकेत ईश्वर हमें देते हैं, या वो कौन-कौन सी बातें हैं जो हमें पता लगती है। इस विषय पर हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। और ये कमेंट्स में मुझे वेस्ट बंगाल से अजीत ने कमेंट्स किया है कि आप इस विषय पर वीडियो बनाइए। अगर आप किसी विषय पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आप इस विषय पर वीडियो बनाएं और मैं उस विषय पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा आपके लिए। दोस्तों, जब भी जीवन में सुख आता है, ये एक कल्पना हमारी जो है, हर एक व्यक्ति के लिए सुख की कल्पनाएं अलग-अलग है और सुख का जो भाव है वो अलग-अलग है। एक स्टूडेंट के लिए उसे परीक्षा में पास हो जाना सुख है, एक बेरोजगार के लिए रोजगार मिल जाना उसके लिए सुख है, एक जिस व्यक्ति के विवाह नहीं हो रहा उसकी शादी हो जाना उसके लिए सुख है। तो इस जीवन में सुख जो है हर एक पड़ाव पर कुछ अलग दृष्टिकोण रखता है। तो हम इस पूरे विषय को यहाँ से कवर करेंगे। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा निवेदन करना चाहता हूँ, प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आप लिखें ओम नमः शिवाय। और अगर जीवन में कोई तकलीफ या परेशानी से आप गुजर रहे हैं तो स्क्रीन पर मेरे नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर बात कर सकते हैं। सबसे पहली बात है कि जब भी जीवन में एक सुख और एक अच्छा समय चाहिए तो वर्तमान जो चल रहा है उसमें की, किए गए कर्म जो है, हमारे सकारात्मक किए गए कर्म है, वही आने वाले भविष्य में सुख और दुख को निर्धारण करता है। अब वर्तमान को निर्धारण करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है आपका ज्ञान, आपकी शिक्षा, आपकी कर्मठता, आपकी मेहनत। ये चार ऐसे अस्त्र हैं जो सकारात्मक वे में अगर यूज किए जाए तो डेफिनेटली आपका आने वाला जो समय है वो सुखमय होगा, शांतिमय होगा और अच्छा होगा। पर हो ये रहा है कि इस स्थिति तक पहुंचने से पहले ही हमें बहुत सारी रुकावटें, बहुत सारे आर्थिक क्राइसिस, पारिवारिक कारण, कई सारे कारणों से जूझना पड़ता है। हमारे पास योग्यताएं भी है, कोई परेशानी नहीं, पर हालात ऐसे निर्मित हो जाते हैं कि जिनमें हम हमारा हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाते। इसलिए जब भी अपने हालातों को अपने ऊपर हावी ना होने दें, जो भी वक्त मिले उस वक्त में अपनी आने वाले अच्छे समय के लिए थोड़ा सा प्रिपरेशन और तैयारी जरूर करें। ईश्वर जरूर साथ देता है हिम्मत करने वालों का। और मैं वादा कर रहा हूँ कि अगर आप इस तरह से चलेंगे तो आने वाले समय में आपका जो दिन है आपका वक्त सुखमय होगा। ओम नमः शिवाय।